नमस्कार दोस्तों स्वागत करता हूँ आप सभी का मेरे चैनल हेल्पिंग हैं फॉरेवर पर दोस्तों बलारपूर इंडस्ट्रीज लिम्टिट कंपनी ने जो है बैंकरप्सी फाइल की थी और जो है इसका प्रोसेस चल रही थी तो अब यहां पर एंसे ल्टी ने इसका जो है रेजलिशन प्लान वो अप्रूब कर दिया गया है इसके लिए रिकॉर्ड डेट भी जो है फिक्स कर दी गई है और किसने यहां पर यह रेजलिशन प्लान या फिर कहें कि अब कौन कंपनी को जो है टेक कंपनी है Finquest Financial Solution Private Limited और यहां पर इन्हों ने जो है अप्रूबल जीता है अब बात करते हैं कि यहां पर इसके लिए जो रिकॉर्ड डेट क्या रखी गई है जो कि eligible shareholders के लिए क्योंकि अब जो है नए रिजलिशन प्लान के अंतरगत जो shareholding pattern है वो यह तो write off होगा या फिर dilute होगा यानि कि write down होगा तो यहां पर देखिए आगे हम बात करेंगे कि किस तरह से किया गया है पहले आपको बता दू कि इसके लिए जो record date क्या रखी गई है तो record date रखी गई है 23 जून 2023 की तो इसका मतलब आज 22 जून तक जो भी share खरीद लेंगे या आज जो खरीदते हैं और फिर record date तक hold करते हैं या अभी पहले भी खरीदे हुए हैं और record date तक hold करेंगे तो वो shareholder हैं वो eligible रहेंगे इस नए प्लान के अंतरगत जो की नया shareholding pattern बनेगा तो यहाँ पर पहले आपको बता दू कि जो company ने shareholding pattern रखा है उसमें पहले बताया है कि जो promoters की holding है यानि कि जो इनके पहले promoter थे वो zero write-off कर दिया जाएगा तो उनकी holding पूरी तरह से zero कर दी जाएगी उसके बाद resolution applicant यानि कि जो यहाँ पर finquest financial solution private limited है जिन्होंने की bid जीती resolution plan की उनकी shareholding 85% की रहेगी इसके बाद जो financial creditor थे यानि की जिन्होंने कर्च दिया हुआ था company को उनकी shareholding 37% की रहेगी और जो existing shareholder है other than promoter यानि की promoter के अलावा जिसमें FII, DII या फिर retail investor इन सभी को मिला कर जो की existing shareholder है उनकी जो total share value या फिर percentage रहेगी वो 2.5% की रहेगी तो यहाँ पर एक चीज़ देखने को मिली है कि company में जो अभी इनकी जो shareholding थी वो लगभख 97.32% की थी FII, DII और retail investor को मिला कर लगभख 97.32% की इनकी shareholding थी जो की write down कर दी गई है यानि की इनको dilute किया गया है और अब जो company में इनकी shareholding रहेगी वो 90 sorry 7.5% की ही रहेगी जो की पहले 97.32% की थी तो अब as per new resolution plan जो इन जो existing shareholder थे promoter group को छोड़ कर उनको 4.125 करोड रूपे के जो है total share allot होंगे जिनकी face value रहेगी 10 रूपे की और ये total paid up capital जो की 55 करोड रूपे की है उसकी 7.5% की रहेगी तो यहाँ पर जो भी retail shareholder DII FII थे promoter group को छोड़ कर उनकी shareholding write down कर दी गई है और अब इनकी shareholding मात्र साड़े 7% की रहेगी तो यह था update बलारपूर इंडेस्टी इस लिम्टेट का जो resolution plan है उसके regarding आसकतों जनकारी आपको फसंद आई होगी प्लीज लाइक कीजी वीडियो को सब्सक्राइब पीजी मेरे चै झाल